नमः श्रीवर्धमानाय निर्धूतकलिलात्मने शालोकानां त्रिलोकानां यद्विद्यादर्पणायते। रत्नकरण्ड श्रावकाचार परम मांगलिक ग्रंथ है। आचार्य समन्तभद्र स्वामी द्वारा यह लिखा गया है। इसमें 150 श्लोक हैं, संस्कृत भाषा में है। रत्नात्रय का वर्णन है, सल्लेखना, समाधि और श्रावक की बहुत सुंदर जो है पायदान चढ़ने के जो सोपान हैं, सीढ़ियाँ हैं, प्रतिमाएं हैं, उसका इसमें वर्णन है। अभी हम लोग ने कल जो देखा था कि अपने शरीर की चेष्टा जो है व्यापार वैमनस्याद विनिवृत्त्यात्म अंतरात्म विनिवृत्त्या, क्या करना है, शरीर की कुचेष्टा को और मन की व्यग्रता को और अंदर उत्पन्न होने वाले जो राग द्वेष विकल्प हैं उन सबको शांत करके उपवास के दिन और एकासन के दिन अपने समय को और बढ़ाना चाहिए, इस बात की प्रेरणा दी थी। आज आचार्य भगवान प्रेरणा दे रहे हैं, भैया सामायिक आपको प्रतिदिन करना है, कुछ भी हो जाए, ऐसा नहीं कि आज सामायिक छोड़ दी, कम कर दी, ज़्यादा नहीं, प्रतिदिन करनी है। सामायिक प्रतिदिन करने का उपदेश दे रहे हैं, प्रेरणा दे रहे हैं। और बहुत सुंदर श्लोक है ये 101 नंबर की, इसका उच्चारण करते हैं। सामयिकम सामयिकम प्रतिदिवसम यथा वदप्य नल सेन चेतव्यम, यथा वदप्य नलसेन चेतव्यम।
सामायिकं सामायिकं प्रतिदेशं यथा वदप्य नल सेन चेतव्यं यथा वदप्यं चेतव्यस्तं व्रत पंचक परिपूर्ण कारण मवधान युक्तेन।
व्रत पंचक परिपूर्ण कारण मवधान युक्तेन, व्रत पंचक परिपूर्ण
व्रत पंचक परिपूर्ण
कारण मवधान युक्तेन।
कारणमवधान युक्तेन।
सामयिकं प्रतिदिवसं यदा यथावदप्यनलसेन चेतव्यं। व्रत पंचक परिपूर्ण कारणमवधान युक्तेन। एक एक शब्दकार देखिए। व्रत पंचक, हिंसा त्याग आदि पांच व्रतों की परिपूर्ण पूर्ति का कारणम कारण सामयिकम सामायिक अनलसेन आलस्य रहित और अवधान युक्तेन चित्र की एकाग्रता से युक्त पुरुष के द्वारा प्रतिदिवसम प्रतिदिन यथावत शास्त्रोक्त विधि के अनुसार चेतव्यम बढ़ाया जाना चाहिए।
कह रहे हैं सामायिकम प्रतिदिवसम, सामायिक को प्रति दिवस अर्थात प्रतिदिन करना चाहिए। जैसे जीवन जीने के लिए ऑक्सीजन प्रति समय चाहिए, प्रति समय यदि ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो ये अपना जो जीवन है चल नहीं सकता है। आयु प्राण जो हैं वो ठहर नहीं सकते हैं। आयु प्राणों को ठहरने के लिए श्वासोच्छ्वास की अत्यंत आवश्यकता है। मनुष्य पर्याय में प्रति समय श्वासोच्छ्वास चाहिए, हम्म, तो उसके बिना हम टिक नहीं सकते, शरीर में अपनी आत्मा को रख नहीं सकते हैं। इसी प्रकार से कह रहे हैं सामायिक के बिना भी साधक रह नहीं सकता, बिना सामायिक के साधक रह नहीं सकता है। जैसे शरीर में नाड़ी का महत्व है, नाड़ी एक मिनट भी चलना बंद हो जाए, एक सेकंड में चलना बंद हो जाए तो जीवन खतरे में आ जाएगा। हम्म? साधक भी यही सोचता है कि यदि मेरी आज सामायिक नहीं हुई तो मेरा जीवन खतरे में है, मेरी साधना खतरे में है, मेरा मोक्ष मार्ग खतरे में है, मैं अपने रत्नत्रय को संभाल नहीं पाऊंगा। यहाँ बताया जा रहा है, एक बात अच्छी बात बताई जा रही है, सामायिक को क्यों प्रदर्शित करना है? क्योंकि इसी पा-, इसी सामायिक के कारण ही आपके पांच जो व्रत हैं, अणुव्रत हैं, उनका संरक्षण हो सकता है। लिखा ना, व्रत पंचक परिपूर्ण कारणम, पांचों व्रतों को परिपूर्ण करने में कारण है क्या? सामायिक। अहिंसाणुव्रत, सत्याणुव्रत, अचौर्याणुव्रत, ब्रह्मचर्याणुव्रत, परिग्रह परिमाण अणुव्रत, ये पांच अणुव्रत पढ़ के आए हैं न अपन, उनका संरक्षण कौन करेगा, उनका संवर्धन कौन करेगा? तो बोले सामायिक करेगा। सामायिक काल में हम हिंसा के भाव नहीं लाएंगे, झूठ के भाव नहीं लाएंगे, झूठ के कार्य नहीं करेंगे, कोई गलत सेवन नहीं करेंगे, परिग्रह की इच्छाएं नहीं रखेंगे, उनका हमने त्याग किया है, तो उससे हमारे पांच जो व्रत हैं वो अच्छी तरह से हष्ट पुष्ट हो जाएंगे। और जब नींव मजबूत हो जाती है, जब नींव मजबूत हो जाती है तो महल अच्छा बनता है, जो आगे लंबे समय तक चलता है। हम पांच व्रतों को मजबूत करने के लिए सामायिक कर रहे हैं और हमने सामायिक का अभ्यास श्रावक अवस्था में डाल दिया, तो यही हमारे अणुव्रत महाव्रत हो जाएंगे। अणुव्रत नींव रहेगी और महाव्रत उसका महल हो जाएगा। हम्म? यदि आप क्या बोलते कि अपने सामायिक प्रतिदिन करते हो, नियम से करते हो, नियत काल में करते हो, सामायिकम प्रदेशम, क्या कह रहे हैं, यथावत, एक यहाँ पर कंडीशन दी है आचार्य भगवान ने, यथावत। यथावत मतलब जैसी कही गई है। यथावत जैसी कही गई मतलब आगम में, भगवान की वाणी में, दिव्य ध्वनि में सामायिक का स्वरूप जैसा कहा गया है उसी स्वरूप में ही आपको सामायिक करना है। अब हम पीछे बता चुके हैं सामायिक के बारे में कि आपको चारों दिशाओं में जो है कायोत्सर्ग करना चाहिए, बैठ करके प्रणाम करना चाहिए, ठीक है ना। एक कायोत्सर्ग, तीन जो है आवर्त और एक शिरोन्नति। क्या करना है? खड़े होकर के या बैठ के एक कायोत्सर्ग, एक दिशा में एक कायोत्सर्ग, फिर उसी दिशा में तीन आवर्त, ये कहलाती है आवर्त, ठीक है। मन से, वचन से और काया से तीन आवर्त, और फिर एक शिरोन्नति, आपका पूरा मस्तक झुकना और फिर बैठ करके प्रणाम करना, नमस्कार करना पूर्व दिशा की ओर। फिर ऐसे पूर्व दिशा से आप जाएंगे तो दक्षिण दिशा में जाएंगे, दक्षिण से फिर पश्चिम दिशा में जाएंगे, पश्चिम से फिर आप उत्तर दिशा में आएंगे। तो ये चारों दिशाओं में ही एक एक कायोत्सर्ग, तीन तीन आवर्त और एक शिरोन्नति, और बैठ करके प्रणाम। उस दिशा में स्थित अरहंत, सिद्ध, आचार्य, उपाध्याय, साधु, जिन धर्म, जिनागम, जिन चैत्य, जिन चैत्यालय को नमस्कार कीजिए। यहीं से बैठे बैठे वंदना कीजिए, बैठे बैठे वंदना कीजिए। वैसे त्रिकाल वंदना होती है, तीनों टाइम वंदना होती है, और तीन बार उठ के बैठ कर के भी क्या होती है, वंदना होती है। ये आपने किया। फिर आप जो है पूर्व दिशा, कौन सी दिशा? पूर्व दिशा या उत्तर दिशा, दो में से कोई एक दिशा जो है उसको चुन लेते हैं, देख लेते हैं कि हमें कौन सी दिशा सही वहाँ पे शूट हो रही है उस जगह में, तो उस दिशा की ओर मुख करके, क्योंकि एक तरफ जो है हमारे भगवान का जन्म स्थान अयोध्या है, एक तरफ जो है जो है मोक्ष स्थान है, समेत शिखर है। तो ऐसे दिशाओं को चुन करके हम ऐसे स्थान पर कभी जन्म हो तो ऐसे स्थान पर जन्म हो जहाँ हमारा जीवन ही सफल हो जाए, और मोक्ष हो तो ऐसे स्थान से हो जहाँ से हमारा जीवन सफल हो। ऐसी मंगल भावना करते हुए अथवा विदेह क्षेत्र जो है उसकी याद करते हुए, जहाँ सीमंधर स्वामी जो हैं दिव्य ध्वनि दे रहे हैं, ऐसी दिशाओं को याद करते हुए, उनको नमस्कार करते हुए आप एक आसन लगा के बैठ बैठ करके या खड़े होकर के, फिर आपको जो है भक्तियाँ पढ़ते हुए, सिद्ध भक्ति पढ़ते हुए, योग भक्ति पढ़ते हुए और दंडक पढ़ते हुए, मतलब 24 तीर्थंकर का दंडक पढ़ते हुए समस्त सावध का त्याग करें। संकल्प पूर्वक मैं समस्त पांचों पापों का पूर्ण रूप से त्याग करता हूँ। इतने समय तक किसी प्रकार का आरंभ सारंभ नहीं करूँगा, सभी सावध का त्याग करता हूँ। और इतने समय तक अपने स्थान को छोड़ूंगा नहीं, जिस स्थान पर हूँ उसी स्थान का मेरा नियम, बाकी सारे स्थान का मेरा त्याग है। समस्त पृथ्वी का मेरा त्याग है, सिर्फ उतने स्थान में बैठा हूँ या खड़ा हूँ, वही स्थान इतने समय तक के लिए उसको मैं ग्रहण कर रहा हूँ, बाकी समस्त स्थान का मेरा क्या है, त्याग है। ऐसा आप उसमें करें। और यथावत जो कहिए शास्त्रोक्त विधि के अनुसार उसमें फिर आप कोई शारीरिक चेष्टा न करें, मानसिक चेष्टा न करें, राग द्वेष का विकल्प न करें, मन को यहाँ वहाँ न ले जाएं, या तो प्रभु की स्तुति में, प्रभु के गुणगान में, या जाप में, या ध्यान में, या एकाग्रता में, या सामायिक पाठ में, इस प्रकार से जिससे आपका जो है आत्मा जो है धर्म ध्यान कर सके और धर्म ध्यान के बल से, शुभ उपयोग के बल से शुद्ध उपयोग की भावना भा सके, ऐसा जो है यथावत शास्त्रोक्त तरीके से आपको सामायिक करना चाहिए। यथावत, ठीक है ना, यथावत अपि अनल सेन, क्या शब्द दिया है, अनल सेन। अनल से मतलब क्या होता है, आलस रहित, ठीक है ना। अनल सेन मतलब आलस रहित होकर सामायिक करना है, कोई प्रमाद नहीं चलेगा। प्रमाद आलस कैसे होता है, हम्म, टिक के बैठ जाना ये आलस है। लेट गए सामायिक के कायोत्सर्ग किए चारों तरफ और आराम से लेट गए, अब होने दो सामायिक, चलने दो सामायिक, ये क्या है, सामायिक नहीं है। वह विशेष परिस्थिति होती है, कोई बीमार हैं, कोई कई अंतराय चल रहे हैं और फिर बैठ नहीं पा रहे हैं, तो आप शवासन में सामायिक कर सकते हो। शव आसन, ठीक है ना। शवासन मतलब क्या होता है, मुर्दे की तरह, लेकिन मुर्दे की तरह तो कर सकते हो, उसमें भी हिलना डुलना नहीं होता है, बिल्कुल एकाग्र। वैसे आपको बता दिया, पहले आसन बता दिए थे, पद्मासन, खड़गासन या पर्यंकासन। पीछे के श्लोकों में समंत भट्ट स्वामी ने तीन ही आसन बताए थे, स्थानम उपवासन, उपवास स्थानम बैठना, उपवेश जो खड़े होना, और एक बताया था पर्यंकासन, पालथी, सुखासन। ये तीन आसन के नाम ही जो हैं इस श्लोक में बताए थे। उन तीन आसनों में ही समायिक करना है। शवासन में आपकी नींद लग सकती है, आप निद्रा में जा सकते हो। बिस्तर में बैठ के समायिक नहीं करना, गद्दे में बैठ के समायिक नहीं करना, और जिस आसन में सोते हो उसमें बैठ के समायिक नहीं करना, क्योंकि जिस आसन में अपन सोते हैं तो उसमें जो है फिर आलस आ जाता है, लेटने का मन कर जाता है, बार बार लेटने का मन कर जाता है उस आसन, क्योंकि वो सुख का आसन बन गया है। लेटने वाला आसन क्या हो जाता है हमारे दिमाग में, सुख का आसन, भाई आराम कर लो, शरीर को विश्राम दे दो। यदि आप बिस्तर में बैठोगे निद्रा आएगी। आप बिल्कुल बिस्तर से उठो, चौकी हो, चटाई हो, पटा हो, जमीन हो, वहाँ पर बैठ कर के आप बिल्कुल निश्चिंत रूप से क्या है सामायिक कीजिए। अनल सेन चेतव्यम, अनल सेन चेतव्यम मतलब बढ़ाना चाहिए। क्या बढ़ाना चाहिए? प्रतिदेशम सामायिकम, प्रतिदिवस सामायिक को बढ़ाना चाहिए। व्रत पंचक परिपूर्ण पूर्ण कारणम अवधान युक्तेन, एक शब्द और आया ध्यान दीजिए, अवधान युक्तेन, युक्त अवधान, अपने को सबसे हटा करके, अवधान मतलब चित्र की एकाग्रता, चित्र की एकाग्रता से युक्तेन युक्त, चित्र की एकाग्रता से युक्त, आप बिल्कुल उसमें एकाग्र चिंता निरोधा, एक में अग्र होकर के समस्त चिंताओं का निरोध करना अवधान युक्तेन है। कि चित्त की एकाग्रता से युक्त पुरुष के द्वारा जो प्रतिदिन सामायिक बढ़ाई जाती है वही सामायिक जो है करने का यहाँ पर आचार्य भगवान उपदेश दे रहे हैं। तो यहाँ पे दो तीन बातें हुई हैं। पहली बात तो हुई है यथावत, भैया हमें सामायिक शास्त्रोक्त तरीके से करना है। जैसा आपने प्रारंभ में सामायिक की विधि की है वैसी ही विधि आपको अंत में भी करना है। जब सामायिक का विसर्जन हो तो उस समय भी आपको चारों दिशाओं में पुनः फिर खड़े होकर के एक कायोत्सर्ग, एक एक कायोत्सर्ग और तीन तीन जो आवर्त हैं और एक शुरुन्नति, ये आपको बाद में भी करना है, ठीक है ना, प्रणाम भी करना है। ये विधि प्रारंभ की और अंत की है। चैत्य भक्ति आदि पढ़ सकते हैं, हम्म, समाधि भक्ति पढ़ सकते हैं। ये सब भक्तियों को पढ़ते हुए वैसे समय को वंदना में डाला गया है कि समय क्या है, उसमें आप भगवान की वंदना करो।
स्तुति करो तो उस समय आपको संसार के काम याद नहीं आएंगे। सामायिक काल में कोई स्तुति कर रहे हैं, कोई वंदना कर रहे हैं, स्तुति वंदना मतलब किसी एक तीर्थंकर का या चौबीस तीर्थंकर का कोई आप स्तमन कर रहे हैं, तो इससे आपको कोई भी किसी बाहरी चीज़ याद नहीं आएगी और प्रभु की याद आएगी, प्रभु का नमस्कार होगा, उनके गुणगान करोगे तो अपनी आत्मा भी शुद्ध होगी। तो एक बात की थी यथावत, दूसरी बात की अलनसैन, आलस को बिल्कुल छोड़ करके बैठे तो बैठे हैं, कोई ऐसे बैठ गए, कोई ऐसे बैठ गए, कोई मुंडी मटकाए बैठे हैं, ऐसे नहीं चलेगा, कुछ भी नहीं चलेगा, बिल्कुल यथावत जैसा है बिल्कुल वैसे। वो कहा गया है कि उपल खाज खुजावते, हिरण मुनिराज के पास सन्निकट पहुंच करके उसके खाज होती है तो वो लकड़ी की ठूठ समझ लेती है उनको कि ये लकड़ी का ठूठ है, और उससे अपनी क्या करती है, खाज को खुजा करके चली जाती है, खुजली। तो ऐसे कितने निश्चल मुनिराज होंगे जो टस से मस नहीं हो रहे होंगे। हिरण को भी डर नहीं लग रहा है क्योंकि थोड़ा भी हिलोगे तो वो भाग जाएगी, उससे भयभीत हो जाएगी। तो इतने बिल्कुल अकम, और वो अपनी धीरे धीरे खाज खुजाती है और अपने मार्ग में चली जाती। इतने निश्चल, इतने, इतने अचल होकर के सामायिक करना है, न सिर झुकाना है। आपको पता है कायोत्सर्ग या सामायिक जो है बत्तीस दोषों को टाल के किया जाता है। बत्तीस दोष में उंगली चलाना, ओंठ चलाना, भौं चलाना, आंखें मटकाना, यहाँ वहाँ गर्दन करना, सिर झुका के अपने शरीर को देखना, ऊपर शरीर करना, छाती चौड़ा करना, पैर को घुटने को मोड़ना, पैरों को हिलाना, उंगलियों को तोड़ना फोड़ना, ये सब जो इतनी सारी बहुत सारी चीज़ें हैं, इन समस्त प्रकार के दोषों से रहित होकर के कायोत्सर्ग और सामायिक करना चाहिए। और ऐसे सामायिक जो बढ़ाते हैं उनके व्रतों का पालन अच्छी तरह से हुआ करता है। शेष विषय कल। जावाणी के ज्ञान से सूझे लोकालोक, शोभाणी मस्तक धरूं सदा देत हूँ धोग। हे jinvani भारती तो हे जपो दिन रेन, जो तेरी शरणा धरे सो पावे सुख चैन। सबको बहुत बहुत मंगल आशीर्वाद।